Hello, welcome to Dark Knight Tarot. आज मैं जिस टॉपिक पे रीडिंग कर रही हूँ वो है next chapter in your love life. देखेंगे नेक्स्ट चैप्टर आपका लव लाइफ में क्या रहेगा और कैसा रहेगा, ठीक है। जनरल रीडिंग होती है, आप रेजोनेट कर भी सकती है और नहीं भी, मैं किसी भी स्पेसिफिक जेंडर की रीडिंग नहीं करती। अगर आप लड़की हैं तो सब तो इसे अपने तरीके से देखें और अगर आप लड़की हैं तो इसे अपने तरीके से देखें। मेरी सारी रीडिंग्स टाइमलेस होती हैं, जब भी आपके सामने आए आप रेजोनेट कर सकती हैं, ठीक है। चलें, आपकी LOVE LIFE, आपकी LOVE LIFE का next chapter, please angels and spirit guide मुझे गाइड कीजिए मेरे व्यूअर की LOVE LIFE का next chapter, next chapter in your love life, next chapter in your love life. Please my angels and spirit guide मुझे गाइड कीजिए मेरे व्यूअर के, मेरे व्यूअर का next chapter in your love life में कैसा रहेगा। Please my angels and spirit guide मुझे गाइड कीजिए। Milk and honey and time to go, blessed, between the world. यहाँ पे मुझे एक चीज़ दिख रही है, आप किसी बहुत ज़्यादा टॉक्सिसिटी से बाहर आएंगे। आपका, आपकी जो एक LOVE LIFE का नेक्स्ट चैप्टर जो स्टार्ट होगा वो आप किसी स्ट्रेस टाइम से बाहर निकलेंगे, एक, एक नेगेटिविटी से बाहर निकलेंगे, एक राउंड एंड राउंड कुछ आपने इस रिलेशन, किसी पास्ट में, किसी पास्ट रिलेशनशिप में कुछ ना कुछ ऐसा एक्सपीरियंस किया है, ये डिवाइन के थ्रू जो भी आपकी लाइफ में हुआ है, आपने, आप किसी, जब आपका नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा, आपकी LOVE LIFE का जो नेक्स्ट चैप्टर होगा बहुत ज़्यादा एक ब्राइट होगा, जैसे मिरेकल होता है लाइफ में उस टाइप का होगा, क्योंकि आपने अपनी LOVE LIFE में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल की करी है। एक राउंड एंड राउंड किसी चीज़ को, अपनी टॉक्सिक, टॉक्सिसिटी को राउंड एंड राउंड आपने फेस किया है, एक नेगेटिव पैटर्न को आपने बार बार फेस किया है अपनी लाइफ के। आपकी लाइफ में कार्मिक साइकिल्स काफ़ी ज़्यादा रही हैं और हायर पावर, ये डिवाइन, डिवाइन आपको ये कारमा था, ठीक है, डिवाइन की एक, इसमें रोल था जो आपके साथ जो भी हो रहा था डिवाइनली गाइडेड था, ठीक है। आपको उस जगह से कुछ लेसन लेके बाहर आना था। देखिए बिटवीन the world, आप यहाँ पर एक, यहाँ पर एक बिल्कुल एक यहाँ पे टू तरीके की पिक्चर्स हैं एक ही कार्ड में। यहाँ पे है बिल्कुल डार्क साइड और यहाँ पर है बिल्कुल light side. It means sky blue, जैसे एक, एक जैसे पीसफुल माहौल, और यहाँ पर है जैसे एक अंधेरी रात, एक, एक, एक खौफनाक मंजर, ठीक है। आप किसी अपनी लाइफ के किसी सैड फेस से, एक स्टकनेस से, किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप से बाहर आएंगे जब नेक्स्ट आपकी LOVE LIFE का नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा, जो मिल्क एंड हनी होगा, टाइम टू गो। आप बिल्कुल रिलेशनशिप की फिक्र करना भूल जाएंगे, या तो आप गो विद the flow हो जाएंगे। अगर पास में बहुत ज़्यादा आप, अ, कंट्रोलिंग रहे हैं अपने रिलेशनशिप को लेकर, या आपने बहुत ज़्यादा, अ, अपने रिलेशनशिप को, ऑब्सेसिवली सोचा है, उसके अंदर एक एक ब्राइटनेस, एक फ्यूचर आपने बनाने के लिए ऑब्सेसिवली उसके अंदर वर्क किया है, बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिवली सोचा है। लेकिन अब जब नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा आपकी LOVE LIFE का, वो बिल्कुल ही उलट होगा, बिल्कुल ही चेंज होगा। आप लॉयल तो होंगे, आप अपने पर्सन के साथ कनेक्टेड तो रहेंगे, लेकिन एक ये पर्सन वो भी हो सकता है जिस, जिसके साथ आपने एक कार्मिक साइकिल फेस करी या ट्रॉमा फेस किया या टॉक्सिक साइकिल से गुजरे हैं आप, ठीक है। ये पर्सन वो भी हो सकता है, अभी हम देखेंगे आगे। लेकिन आप जिस भी पर्सन के साथ इंटर करेंगे, पास्ट हो या नेक्स्ट हो या एक बिल्कुल ही एक आउट ऑफ the world कोई और ही पर्सन हो जिसको आप बिल्कुल ही ना आपको पता था ये नेक्स्ट हो सकता है, जिसको आप ये भी नहीं पता जिसका ये पास्ट है, ठीक है, बिल्कुल ही ऐसा ही पर्सन हो जिसको आपको प-, आपको एक कहते हैं ना अनएक्सपेक्टेडली वो आपका एक पार्टनर रहे LOVE LIFE में। लेकिन जो भी पर्सन होगा वो आपके लिए एक सुकून और राहत का बाइस बनेगा, एक हीलिंग प्रोवाइड करेगा, क्योंकि आपके अंदर वो, वो ऑब्सेशन नहीं होगा उस रिलेशनशिप को कंट्रोल करने का, वो नेगेटिविटी नहीं होगी, या तो आप फेयरलेस हो जाएंगे, आपको डिवाइन ने कोई ना कोई लेसन देना था, ठीक है, आप बिल्कुल फेयरलेस हो जाएंगे। आप जिस भी रिलेशनशिप में रहें, आप उसको खोने के डर से आपने उसके अंदर बहुत एफर्ट दी है, आपने हद से ज़्यादा एफर्ट दी है, आपने यहाँ पे इक्वल, आप पास में आपको इक्वल गिव एंड टेक मिला नहीं मिला, लेकिन आपने अपनी तरीके से उसको हर तरीके से उसको कम्प्लीटली सपोर्ट किया, निभाने की, हमेशा बचाने की कोशिश करिए, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को ना समझते हुए सेल्फ रिस्पेक्ट को हमेशा दाव पे लगाया उस रिलेशनशिप को सेव करने के लिए। तो अब जो नेक्स्ट चैप्टर आपकी LOVE LIFE में जो स्टार्ट होगा, जो नेक्स्ट पर्सन होगा या नेक्स्ट एक चैप्टर की बात कर रहे हैं हम, पर्सन की बात नहीं कर रहे, पर्सन बताऊंगी कौन हो सकता है, ठीक है, मैं हम ये भी आगे देखने की कोशिश करेंगे। लेकिन आप ब्लेस्ड, आप अपने आप को बहुत ज़्यादा खुश नसीब एक ऐसा पर्सन समझेंगे कि नहीं, आप डिवाइन का डिवाइन को ग्रेटिट्यूड शो करेंगे, आप ग्रेटिट्यूड में रहेंगे, क्योंकि आप गो विद the flow की एनर्जी में आ जाएंगे। आप कुछ भी कंट्रोल नहीं करना चाहेंगे, आप किसी को भी अपनी लाइफ में जब अगर वो आपको तकलीफ़ दे रहा है तो आप उसको होल्ड करके नहीं रखना चाहेंगे, उसको रिलीज़ कर देंगे, उसको जाने देंगे। अपनी ज़िंदगी में आपको सिर्फ हीलिंग चाहिए, पॉजिटिविटी चाहिए होगी, नेगेटिविटी से आप दूर हो जाएंगे अपने नेक्स्ट चैप्टर में। बिटवीन the world कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में आपके, अ, कुछ पाँच साल, छः साल, आठ साल, दस साल नेगेटिविटी में रहे हैं, जिनसे आप निकल कर एक जब भी नेक्स्ट चैप्टर आपकी LOVE LIFE का स्टार्ट होगा वो एक बिल्कुल राहत भरा फेस होगा आपकी ज़िंदगी का। आप जो पास्ट में हो गया आप उसको सोचकर हैरान रहेंगे कि आप ऐसे पर्सन थे, it means आप बिल्कुल जैसे बदल जाएंगे, एक बिल्कुल ट्रांसफॉर्म हो जाएंगे। ऐसा पर्सन होगा जैसे एक स्नेक की उसकी जो स्किन होती है वो, वो ख़त्म होकर एक न्यू स्किन आती है, इस, इस, इस तरीके से आपकी एक न्यू स्किन आएगी, ठीक है। जब आप एक नेक्स्ट चैप्टर में कदम रखेंगे, एक नेक्स्ट चैप्टर की तरफ अपनी लाइफ को, अ, अ, बनाएंगे, ठीक है। ये आपका जो ये फेस है, ये ऐसा हो सकता है कि अभी चल रहा है आपकी लाइफ में और ऐसा हो सकता है ये फेस ख़त्म हो रहा है, ठीक है। राउंड एंड राउंड, ये हायर पावर जो भी हो रहा है डिवाइनली गाइडेड हो रहा है आपकी लाइफ में, डिवाइन से गाइडेड है ये जो भी फेस आपकी ज़िंदगी का चल रहा है। आपको यहाँ से कोई ना कोई लेसन लर्न करना है और नेक्स्ट चैप्टर आपकी सोच से भी ज़्यादा आपने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा कि आपकी, आपको डिवाइन इतना, इतनी खुशियाँ और इतनी, इतनी ब्लेसिंग से नवाजेगा, ठीक है। चलें please angels and spirit guide मुझे बताइए, मिल्क एंड हनी हर चीज़ जैसे आपकी ख्वाहिशात से भी बढ़कर, आपकी सोच से भी, आपकी समझ से भी बढ़कर आपको प्रोवाइड की जाएगी आपके नेक्स्ट, नेक्स्ट चैप्टर में ज़िंदगी के, ठीक है। आप किसी एक डरावने ख्वाब को छोड़कर एक किसी अपनी ज़िंदगी को जैसे आप मिरेकल, एक मिरेकुलस चेंज होगा आपकी ज़िंदगी में, ठीक है, जो आपने एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा। प्लीज़ my angels and spirit guide मुझे बताइए नेक्स्ट चैप्टर मेरे व्यूअर की लव लाइफ का next chapter in your love life, next chapter in your love life. Fool beginning, मैंने कहा यहाँ पर एक न्यू बिगनिंग होगी, एक न्यू स्टार्ट होगा। दी एम्परर, आपको एक स्टेबिलिटी की तरफ आप जाएंगे उस उस चैप्टर में। ऐसा हो सकता है ये आपकी मैरिज से स्टार्ट हो और ऐसा हो सकता है आपकी किसी कमिटमेंट या किसी पर्सन के साथ स्टार्ट हो, जो भी होगा आपकी मैरिज भी हो सकती है। और अगर किसी पर्सन के साथ आपका एक, एक, एक वे में स्टार्ट भी होगा, जैसे एक गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड या एक फ्रेंड, या तो फ्रेंड के बाद एक रिलेशनशिप में आना, तो आपको स्टेबिलिटी आपको वहाँ पर मिलेगी, ठीक है। आप लेकिन आप डिफेंसिव हो जाएंगे, आप अपना अच्छा बुरा जान रहे होंगे। नेक्स्ट आपके चैप्टर में लव लाइफ के आपको पता होगा, आप इतना आसानी से किसी भी पर्सन को ट्रस्ट नहीं करेंगे, ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करेंगे। उस पर्सन के बारे में सोचेंगे, समझेंगे, पहले आपको पूरी इंक्वायरी या जो भी जांच पड़ताल जो भी आपको करना पड़ेगा उसकी इन्फॉर्मेशन गेन करने के लिए वो आप करेंगे, फिर आप उसके लिए इमोशनली ओपन अप होंगे, ठीक है। उसके बाद आप वर्क पुट ऑन करने की कोशिश करेंगे, बहुत आप सोच समझ कर किसी पर्सन की तरफ मूवमेंट लेंगे। एक लव लाइफ का जो नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होगा वो आप काफ़ी, जब जो आपका ये सब कुछ ख़त्म होगा, आप थोड़ा सा आपको हीलिंग के लिए टाइम चाहिए होगा, चाहे आपका वही पार्टनर आ रहा हो, चाहे आपका न्यू नेक्स्ट चैप्टर हो, या कोई बिल्कुल ही जो अननोन पर्सन आपकी ज़िंदगी में एंट्री ले रहा हो, लेकिन आपको उसके लिए ख़ुद को हील करना पड़ेगा। जो आपकी डिफेंसिवनेस है और जो इसकी बस आपके अंदर एक प्रॉब्लम एक ऐसा हो जाएगा, आप सोच, आप किसी के ऊपर ट्रस्ट करने से पहले सोचेंगे, ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं कर सकते आप, ठीक है। आप पहले उसको, आप पहले उसके लिए जैसे पूरी इंक्वायरी करेंगे, स्टॉक करेंगे, जो भी होगा आपकी लाइफ में जब वो आएगा आप ऐसे ही उसको एंट्री नहीं दे देंगे, ऐसे ही अपना होल्ड नहीं दे देंगे, और आप उतना ही वर्क पुट ऑन करेंगे जितना सामने वाला करेगा। आप इक्वल बैलेंस डे वन से रखेंगे, ठीक है? आपकी जो LOVE LIFE होगी बहुत ज़्यादा स्टेबल होगी और आप बहुत ज़्यादा एक पुरानी गलतियाँ नहीं करने वाले न्यू एक नेक्स्ट चैप्टर में अपनी ज़िंदगी के। इमोशंस के लिए ओपन अप जब होंगे जब आपको उस पर्सन के ऊपर ट्रस्ट हो जाएगा, आपको लगेगा कि हाँ अब इसके ऊपर रिलाई करना या इसके ऊपर ट्रस्ट करना सेफ़ है, उस वक्त आप उसके ऊपर ट्रस्ट करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। देखें दी लवर और यहाँ पर है सेवन ऑफ स्वॉर्ड, ठीक है। आप, मैंने कहा आप पहले खामोशी से उसके बारे में चीज़ें जानेंगे, समझेंगे, चीज़ों को देखेंगे, वरना आप इसके ऊपर ऐसे ट्रस्ट नहीं करेंगे। जो भी पर्सन आपकी ज़िंदगी में आएगा, अब आप, आप बहुत सोच समझ कर कदम रखने वाले हैं अपनी ज़िंदगी में। नेक्स्ट चैप्टर में कंफ्यूज, कंफ्यूजन, कंफ्यूजिंग स्टेट रहेगा, आपको ट्रस्ट करें ना करें, पहले इस बंदे को अच्छी तरह जान लें, समझ लें, उसके बाद आप किसी नतीजे पे पहुंचकर अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को स्टार्ट करेंगे। ब्लाइंडली ट्रस्ट नहीं करने वाले। जो आपने पास्ट में, अ, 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 लर्निंग की है, आप उसको, इस लेसन को यहाँ पर अप्लाई करने वाले हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर में, ठीक है। Please angels and spirit guide, next chapter in your love life, मेरे व्यूअर का नेक्स्ट चैप्टर इनकी LOVE LIFE में कैसा रहेगा, ये कौन पर्सन है? दी हर्मिट, ये पर्सन कौन है? ठीक है, मैंने कहा स्टेबिलिटी, यहाँ पे स्टेबिलिटी है तो आपको पक्का मिलेगी। The world, okay, knight of pentacle, okay, ace of cup, okay. ये पर्सन आपको जानता है, ठीक है। आप लोग की, अ, आप काफ़ी टाइम इस पर्सन पे स्टक रहे हैं और ये पर्सन भी आपके ऊपर स्टक है, ठीक है। ये पर्सन आपको जानता है, जो भी पर्सन है, ये आपका कोई पास्ट पर्सन जिसके साथ आपने कार्मिक साइकिल फेस करी है, जिसके साथ आपने बहुत सारे फेजेस अपने देखे अपनी लाइफ के, ये वो पर्सन हो सकता है। आपकी इसके साथ बैड साइकिल एक क्लोज होगी और एक न्यू साइकिल बिगिन होगी जो आपको कमिटमेंट और स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेगी, क्योंकि यहाँ पर एक स्टेबल ऑफर है और ये जो स्टकनेस है उसके बाद, अ, यहाँ पर एक स्टेबल ऑफर आपको प्रोवाइड किया जाएगा डिवाइन की तरफ से इस पर्सन के साथ। क्वीन ऑफ पेंटिकल, आपके अंदर एक अलग, जैसे एक आपके अंदर कोई एक पावर नहीं है, आपके अंदर स्टेबिलिटी भी है, आपके अंदर डिसीजन मेकिंग पावर भी है, आपको, आप, अ, सिचुएशन को लीड भी कर सकते हैं। ये पर्सन हील होकर आपकी तरफ आएगा क्लैरिटी लेकर, ठीक है, आपको स्टेबिलिटी देने के लिए, क्योंकि ये आपको स्टेबल पर्सन समझता है, या आपको मैरिज, अ, एक, एक मैरिज की नज़र से देखता है, या आपको एक स्टेबिलिटी की नज़र से देखता है। ये आपके ऊपर स्टक है, इसको आपके जैसा कोई और नहीं मिल सकेगा। अगर आप लोग अभी नो कांटेक्ट में हैं तो ये वापस आप ही की तरफ आएगा, क्योंकि ये भी आपके ऊपर स्टक है, आपको कोई ना कोई एक स्टेबल ऑफर प्रोवाइड करना चाहता है। बहुत ज़्यादा डीप थिंकिंग कर रहा है, ये ऐसा पर्सन है, देखिए सोच वही सकता है आ, हमारे बारे में जो हमें जानता हो। ये पर्सन बहुत सोच रहा है दी हर्मिट के साथ। ये वर्गो टॉरस कैप्रिकॉर्न हो सकता है, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस हो सकता है ये पर्सन, या तो कोई फिक्स साइन हो सकता है, ठीक है, ये पर्सन कोई फिक्स साइन हो सकता है।
जो आपको क्लैरिटी चाहिए थी वो क्लैरिटी देने आएगा, लेकिन ये जितना टाइम ले रहा है इसको लेने दें, ये स्टक आप पे ही है। ये आप, ये पेंटिकल ऑफर आपको ही कर सकता है। इसके लाइफ में सेटिस्फेक्शन और एक हैप्पीनेस सिर्फ आपसे ही आती है। इस पर्सन को पता है इमोशनली ये ओवरफ्लो हो रहा है, इसका लव, इसके इमोशंस, इसकी केयर, इसका इसका आपको देखने का तरीका सब बदल रहा है। आपको एक स्टेबिलिटी की नज़र से देखता है। आप लोग के बीच साइकिल ख़त्म हुई है, दी वर्ल्ड कार्ड है, कुछ ना कुछ एक एंडिंग आई है आप जिसकी वजह से इस पर्सन की तरफ डिफेंसिव हुए हैं। आपको स्टेबिलिटी चाहिए और ये पर्सन आपकी आपकी एक पावर को देखकर, एक सेल्फ रिस्पेक्ट को देखकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज है। इसको समझ नहीं आ रहा है ये आपकी तरफ किस तरीके से कोई कदम बढ़ाए या कोई मूवमेंट ले। इसका लव ओवरफ्लो है, आप हील कर रहे हैं और ये इसका लव बढ़ता चला जा रहा है। जैसे जैसे आप सेल्फ रिस्पेक्ट में ऑपरेट कर रहे हैं, इसकी लाइफ में आपकी रिस्पेक्ट और आगे बढ़ रही है और इसकी लाइफ में क्लैरिटी आ रही है आपको देकर, आपको लेकर इसकी लाइफ में क्या वैल्यू है, ये आपके साथ कितना अरसे तक अपनी ज़िंदगी को चलाना चाहता है, ये इसके ना होने से इसकी ज़िंदगी कैसी है, ठीक है। ये सब कुछ सोच रहा है उन सब चीज़ों के बारे में, लेकिन वर्क पुट ऑन करना चाहता है, सब कुछ बहुत डीप थिंकिंग कर रहा है, डीप एनालाइज कर रहा है, सेल्फ अपनी अपनी सोल सर्चिंग कर रहा है, ठीक है। आपके साथ मैरिज देखता है, आपको एक कंप्लीट और कंपैटिबल पर्सन देखता है जो इसकी फैमिली को कंप्लीट कर सकता है, ऐसा पर्सन जो इसको सेटिस्फाई कर सकता है, जो इसकी लाइफ को कंप्लीशन की तरह, एक इसकी आप मिसिंग पजल की तरह लग रहे हैं आप इसको अपनी ज़िंदगी के इस वक्त, ठीक है। जो इस साइकिल एंड हुई, एक न्यू साइकिल बिगिन करना चाहता है, जो स्टेबल साइकिल बिगिन होगी, एक एक प्रैक्टिकलिटी और एक इमोशनलनेस बैलेंस रहेगी। अगर पास में बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल था पर्सन, मनी ओरिएंटेड था, बहुत ज़्यादा अपने पैसों को तरजीह देने वाला या अपने कैरियर या गोल्स ओरिएंटेड या तो ट्रैवलिंग टूर आप लोग को एक वैल्यू ना देना, तो अब वैल्यू देना चाहेगा, ठीक है। आपको इग्नोर नहीं कर सकेगा। पास में इसने बहुत इग्नोर करा है, बात पास में बहुत ज़्यादा चीज़ें आप लोग की डिस्टर्ब रही हैं, लेकिन अब नहीं करना चाहेगा। अब स्टेबिलिटी देगा, इमोशनल ऑफर देगा, इसको ओपन अप होना पड़ेगा, ठीक है। आपको क्लैरिटी देगा। स्टक है आप पे ही, ऑफ़र आपको ही प्रोवाइड करना चाहता है, मेंटली स्टक है। देखें बहुत कुछ है इसकी, इसके, इसके, इसकी शेडो साइड भी है, इसके कुछ ना कुछ ट्रॉमास हैं, इसके कोई ना कोई नेगेटिव एडिक्टेड एडिक्टिव इसकी कोई हैबिट्स हैं, कुछ ना कुछ इसकी लाइफ में है जो इसको स्टक करता है, क्योंकि आप एक एक कंप्लीट एक कंप्लीट सोल की तरह, एक कंप्लीट पर्सन की तरह है, ठीक है। ठीक है, ये पर्सन, ये तो हो गया, ये पास्ट है। आपकी लाइफ एक नेक्स्ट चैप्टर में बहुत ज़्यादा चेंज होगी, ठीक है। अगर ये आपकी स्टोरी है तो आप इस वक्त क्या सोच रहे हैं? Please angels and spirit guide मुझे गाइड कीजिए, मेरे व्यूअर इस वक्त किस स्टेट में है, उनका माइंड, उनकी सोल, उनकी सिचुएशन क्या है।
The moon, आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं, इल्यूजन्स में हैं, आपके पास क्लैरिटी नहीं है। डेथ, आपको होप ख़त्म हो गई, यहाँ पे कुछ हो सकता है, यहाँ पे कोई बिगनिंग हो सकती है, आपको होप एंड हो चुकी है, ठीक है। फोर ऑफ सोर्ड, बहुत ज़्यादा सोचते हैं लेकिन अब आप एक ऑब्सेसिव नहीं होते। आपके ऊपर जो भी चीज़ें एंड हुई कहीं ना कहीं अपने आप को बर्डनसम फील करते हैं, ठीक है। रिकंसाइलेशन चाहते हैं लेकिन आपके ऊपर बर्डन है, आपको ऐसा लगता है अगर ये पर्सन नहीं आया तो आप अपनी लाइफ को बिगिन करेंगे किसी और के साथ जो आपको स्टेबिलिटी और एक हैप्पीनेस प्रोवाइड करेगा, क्योंकि आपने इस रिलेशनशिप में बहुत वर्क पुट ऑन करा है। मैंने कहा यहाँ पर आपने बर्डन झेला है, आप इस सिचुएशन से बाहर आ रहे हैं, आप हील कर रहे हैं ख़ुद को, अपनी फैमिली में आप नॉर्मल होना सीख गए। ये पर्सन है या नहीं है आपको कोई फ़र्क पड़ना ख़त्म हो चुका है, आप इसकी जो एंडिंग है एक्सपेक्ट वो एक्सेप्ट कर चुके हैं, क्योंकि आपको आगे कुछ होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। यहाँ पे क्या हो सकता है आपको नहीं पता, आप बस सोचते हैं और आपने सोचना भी छोड़ दिया, क्योंकि अब आप अपने साथ एक बैलेंस करना चाहते हैं, अपने साथ जस्टिस करना चाहते हैं, ठीक है, किसी और के साथ नहीं, अपने साथ डिसीजन मेकिंग कर कर आप अपनी लाइफ को एक स्टेबिलिटी की तरफ ले जाना चाहते हैं। ये आपकी एनर्जी है, ठीक है। इल्यूजन से आपको इस पास्ट की चीज़ों को लेकर, पास्ट पर्सन को लेकर वो क्लैरिटी दे के नहीं गया, देखें, लेकिन वो क्लैरिटी आपको सन के साथ यहाँ पर क्लियरली एक आपको बात आपके पास क्लैरिटी लेकर आएगा, अपना इमोशंस, अपना इमोशनली कप आपको प्रोवाइड करने के लिए आएगा। लेकिन आप अभी कंफ्यूज हैं, बहुत ज़्यादा आपको ट्रस्ट नहीं होता अपने पर्सन पे, आपको ऐसा लगता है बहुत सी चीज़ें हाइड की गई हैं आपसे, आपकी सोच में, आपकी नज़र में, जैसे आपके सर्कमस्टेंसेस चल रहे हैं जो प्रैक्टिकली आपकी लाइफ में हो रहा है, आपको ऐसा लग रहा है ये चीज़ें ख़त्म हो चुकी हैं, आपने जितना सोचना है वो बेकार है, यहाँ पे चीज़ें एंड हो चुकी हैं। लेकिन ना चाहते हुए भी आप सोचते हैं, आपको बैठे बैठे ख्याल आता है, या जब आपको आता है कभी कभी आप डिप्रेसिव हो जाते हैं, आपको कभी कभी बर्डन फील होता है, लेकिन आप उस सब चीज़ों से निकलते हैं, आप नॉर्मल कर रहे हैं अपनी लाइफ को, एक बिगनिंग आ रही है आपकी लाइफ में, एक रीस्टार्ट, एक न्यू स्टार्ट हो रहा है, क्योंकि अब आप खुद को खुश रखना चाहते हैं, आप खुद को प्रायोरिटी देना चाहते हैं, सेल्फ लव में ऑपरेट करना चाहते हैं, क्योंकि आपको अब अपने साथ जस्टिस करना है, कोई ना कोई डिसीजन मेकिंग करना चाहते हैं अपनी ज़िंदगी के लिए आप, ठीक है। Next chapter in your love life, मेरे व्यूअर का next chapter in your love life में कैसा होगा, please angels and spirit guide मुझे गाइड कीजिए। गिव लव, आपको कोई ना कोई इक्वली लव देगा, एक इक्वल बैलेंस पे होगा next chapter. Connect with Gaia, आपको नेचर से कनेक्ट होना पड़ेगा, खुद को हील करना पड़ेगा, ठीक है। एंड यहाँ पर है इंस्पायरेशन एंड करेज, आपके अंदर बहुत ज़्यादा, आप लोगों को इंस्पायर कर सकते हैं, आप बहुत ज़्यादा करेजियस हैं, आपके अंदर कुछ ऐसी एबिलिटीज़ हैं जो किसी और में नहीं है, ठीक है।
यहाँ पे है tears of joy and sadness. आपको अपने अपनी अपने आंसुओं से अपने चेंज करना है, अपने अपने खौफ को, अपने फेयर को अपनी लाइफ के जॉय में चेंज करना है, अपनी लाइफ की एक्टिविटीज़ में, क्रिएटिविटी में एक एक विजडम गेन करना है। आपको अपनी लाइफ को जो एक सैडनेस से गुजर रही है उसको बिल्कुल एक हैप्पीनेस की तरफ लेके जाना है, अपनी तरफ, अपने सेल्फ लव के ऊपर लगाना है, ठीक है। प्रॉस्पेरिटी एंड एबेंडेंस, आपकी तरफ एबेंडेंस और प्रॉस्पेरिटी आ रही है। आप रिलैक्स करें, हील करें अपनी लाइफ में, आपकी लाइफ में बिगनिंग आ रही है एक। स्ट्रेंथ एंड रिलीज, आपको नेगेटिविटी रिलीज करनी है और स्ट्रेंथ गैदर करनी है अपनी लाइफ में। चेंज एंड प्रोग्रेस, ठीक है, यहाँ पर आप खुद इसको रीड करें, चेंज एंड प्रोग्रेस, यहाँ पे एक चेंज आ रहा है और उसमें एक प्रोग्रेस आ रही है, ठीक है। यहाँ पर आ रहा है चेंज एंड प्रोग्रेस, आपकी लाइफ में एक चेंज आ रहा है, आप एक पॉजिटिविटी की तरफ मूव कर रहे हैं, पीछे वाटरफॉल हो रही है, इट मीन्स आप यहाँ पर हील होकर आगे की तरफ जा रहे हैं, मूवमेंट कर रहे हैं, आप नेगेटिविटी से बाहर आ रहे हैं। यहाँ पे कहा जा रहा है स्ट्रेंथ रखें और नेगेटिविटी को रिलीज़ करें। प्रोग्रेस एंड एबेंडेंस, जहाँ भी आप मूव कर रहे हैं वहाँ पर एबेंडेंस और प्रोग्रेस है आपकी लाइफ के लिए, आपके सेल्फ के लिए, ठीक है। मैं इस रीडिंग को यहीं तक रखती हूँ। Next chapter in your love life आपको आई होप समझ में आया हो, और अगर मेरी रीडिंग अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। एनर्जी एक्सचेंज के लिए लाइक कमेंट दबाना मत भूलें और इंस्टाग्राम को फॉलो करना मत भूलें। आपको लिंक मिल जाएगा कम्युनिटी सेक्शन पे, वहाँ से आप लिंक को क्लिक करें, वहाँ पर रीडिंग्स अपलोड है, वहाँ पे एंजॉय करें, क्योंकि वहाँ पे पिक अ कार्ड है और यहाँ पे जनरल रीडिंग होती है, ठीक है। Thank you.